दोस्तों, आज की इस Video Me हम बात करेंगे कि अगर आपने भी पोस्ट ऑफिस में पीएलआई यानी पोस्टल लाइफ इंश्योरेंस व आरपीएलआई यानी rural postal life insurance policy में इन्वेस्ट कर रखा है तो आप किस तरह से इनका दोनों का जो है Income Tax Certificate जो है डाउनलोड करके और जब आप आईटीआर फाइल करोगे तो आईटीआर में जो है सेक्शन 80C के अंतर्गत जो है छूट ले ले सकते हो, यानी आप जो है इन पर जितना प्रीमियम आपने इन्वेस्ट किया है उनके ऊपर जो है टैक्स छूट ले सकते हो। तो वो जो टैक्स सर्टिफिकेट होगा उसमें कल ये लिखा होगा कि कितने रुपए तक का आपको जो है सेक्शन 80C के अंतर्गत छूट दी जा रही है। Income Tax Certificate Download करने के लिए आपके पास चाहे फ़ोन हो या फिर लैपटॉप हो, इसमें जो भी ब्राउज़र आप जो है यूज कर रहे हो, सबसे पहले ब्राउज़र के सर्च बॉक्स को ओपन करना है। ओपन करने के बाद सर्च बॉक्स में टाइप कर देना है पीएलआई। जैसे ही आप पीएलआई जो है टाइप करोगे तो पीएलआई का जो है इस तरह का पेज हमारे सामने खुल के शो हो जाएगा और यहाँ पर जहाँ पर मैंने एरो मार्क किया है, जो कस्टमर लॉगिन का ऑप्शन है, इसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप कस्टमर लॉगिन के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करोगे, क्लिक करते ही जो है नेक्स्ट पेज इस तरह से खुल के शो हो जाएगा। तो अगर आपने इसकी पहले से कस्टमर आईडी और पासवर्ड जो है जन-, जनरेट कर रखा है तो वो डाल के लॉगिन हो जाना है। अगर आप न्यू यूजर हो, आपने नहीं जनरेट कर रखा है तो इसमें नीचे सब ऑप्शन दिए हुए हैं। जनरेट कस्टमर आईडी, आप इसकी कस्टमर आईडी पीएलआई की जो है ज-, जनरेट कर सकते हो। अगर आपने पासवर्ड वगैरह भूल गए हो तो इसमें फॉरगेट पासवर्ड का भी ऑप्शन दिया हुआ है, आप अपने पासवर्ड को भी रीसेट करके और दोबारा जो है नया बना सकते हो। इसके बाद में नेक्स्ट ऑप्शन दिया 3 नंबर का, फॉरगेट कस्टमर आईडी। किसी कारणवश कस्टमर आईडी भूल गए हो तो वो भी आप जो है रीसेट करके और अपनी कस्टमर आईडी का भी पता कर सकते हो। तो अभी मेरे पास सब कुछ है, यानी आईडी है, पासवर्ड है, वो डाल के मैं लॉगिन हो जाता हूँ। तो जैसे ही दोस्तों मैं इसमें लॉगिन हो जाऊँगा, इस तरह से मेरे सामने जो है पेज खुल के शो हो जाएगा। तो इसमें आप देख सकते हो कई ऑप्शन है, my profile, my policy, payment, service request, purchase a policy, tools and utility और मिसलियंस। तो यहाँ पर कई ऑप्शन अवेलेबल है। तो अभी हमारे को जो है आगे का प्रोसेस करने के लिए, यानी हमारे को जो है अभी इनकम टैक्स का सर्टिफिकेट डाउनलोड करना है। तो इनकम टैक्स का सर्टिफिकेट डाउनलोड करने के लिए इसमें जो टूल एंड यूटिलिटीज़ का ऑप्शन है, इस ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है। अगर आपको पॉलिसी के रिगार्डिंग या आपकी पॉलिसी में प्रोफाइल के रिगार्डिंग आपको कुछ और जानकारी चाहिए तो इन ऑप्शनों के ऊपर क्लिक करके आप वो भी कर सकते हो। जैसे ही मैंने टूल्स एंड यूटिलिटीज़ के ऑप्शन के ऊपर क्लिक किया, क्लिक करते इसमें भी कई ऑप्शन है, जैसे revival calculator, loan, surrender quota, status tracking, payment history, income tax certificate और क्लेम प्रोसीजर। तो इसमें भी कई प्रोसीजर है। तो अगर इस में भी आपको कोई और काम हो तो वो भी कर सकते हो, परंतु अभी हमारे को Income Tax Certificate जो है डाउनलोड करना है ताकि हम जो है आईटीआर फाइल करते समय टैक्स छूट जो है ले सके। तो आपको जो Income Tax Certificate का ऑप्शन है, Income Tax Certificate वाले ऑप्शन के ऊपर जो है इसमें क्लिक कर देना है। तो जैसे ही Income Tax Certificate के ऑप्शन के ऊपर हम क्लिक करेंगे, क्लिक करते ही जो है हमारे से पूछा जाएगा कि आपको कौन से फाइनेंशियल ईयर, यानी ये एक फाइनेंशियल ईयर का जो है Income Tax Certificate हम डाउनलोड कर सकते हैं फाइनेंशियल ईयर के अकॉर्डिंग टू, यानी जो है एक जो है अप्रैल से लेके और थर्टी फर्स्ट मार्च तक का जितना हमारा प्रीमियम जो है इसमें जमा हुआ है, पॉलिसी में जितना इन्वेस्ट हुआ है, उसके अकॉर्डिंग टू ही यहाँ पर जो है सर्टिफिकेट हमारे को जो है तैयार मिलेगा और आईटीआर फाइल करते समय आप उसको जो है यूज करके टैक्स छूट पा सकते हो। तो जैसे ही मैंने Income Tax Certificate के ऑप्शन पर क्लिक किया, नेक्स्ट पेज इस तरह से खुल के शो हो जाएगा। तो इसमें पॉलिसी नंबर और ईयर, यानी आपको जो इस पॉलिसी नंबर के सामने जो सेलेक्ट का टेब है उसके ऊपर आपको जो है क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करोगे इस तरह से आपका पॉलिसी नंबर जो है शो कर देगा। इसके ऊपर आपको जो है टेब कर देना, यानी इसको आपको सेलेक्ट कर लेना। नीचे ईयर यानी कौन से साल का आपको जो है डाउनलोड करना है, तो यहाँ पर जैसे इसके सामने सेलेक्ट का टेब है इसके ऊपर क्लिक करते ही जो है ये, ये फाइनेंशियल ईयर जो है आपके सामने शो कर देगा। जिस भी फाइनेंशियल ईयर का आपको जो है टैक्स सर्टिफिकेट डाउनलोड करना वो सेलेक्ट कर लेना है। और इसके सामने एक ऑप्शन दिया हुआ है गेट सर्टिफिकेट, तो गेट सर्टिफिकेट के ऑप्शन के ऊपर हमारे को क्लिक करना है। पेज थोड़ा सा लोड होगा, लोड होने के बाद इस तरह से आप देख सकते हो कि आपका जो है सर्टिफिकेट डाउनलोड होके शो हो जाएगा। अभी इसमें आपकी पूरी की पूरी डिटेल दी हुई है, आपकी पॉलिसी नंबर, आपका नाम, नूम सब कुछ दिया हुआ है। ये फाइनेंशियल ईयर जो है, जो ये सर्टिफिकेट है ये कब से कब तक है वो भी इसमें ड्यूरेशन भी दिया हुआ है। इसके बाद में इसमें आपका टोटल जो है अमाउंट कितने रुपए जमा हुआ है, उसके ऊपर आपने टैक्स वगैरह जीएसटी, सीजीएसटी कितना लगा है वो पूरा का पूरा इसमें जो है शो कर देगा। और सबसे नीचे वाले जो कॉलम है इसमें टोटल प्रीमियम जो है पेड आपका हुआ है, उसमें इनकम टैक्स सेक्शन सी के अंतर्गत आपको कितने रुपए की छूट मिल रही है, तो वो नीचे वाले में जितने रुपए की छूट यहाँ पर सर्टिफिकेट में मिल रही है उतने रुपए की आप जब आईटीआर फाइल करो तो आईटीआर फाइल करते समय सेक्शन 80C में जो है ये भी आप जो है ऐड कर सकते हो और अपनी जो है टैक्स छूट पा सकते हो। तो इस तरह से दोस्तों आप आसानी से जो है इसकी वेबसाइट खोल के और जो है टैक्स सर्टिफिकेट डाउनलोड करें और जो है टैक्स छूट में फ़ायदा पाएँ। फिर भी आपको पोस्ट ऑफिस की किसी भी सेविंग स्कीम के रिगार्डिंग कोई भी क्यूरी हो, किसी पॉलिसी के बारे में आपको जानना हो, कोई भी क्यूरी हो, कुछ नहीं समझ में आ रहा हो, कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखे, मैं जितनी हो सकेगी पूरी हेल्प करूँगा। वीडियो देखने के लिए सभी का धन्यवाद। Thank you.